Hello uh, everyone, my name is Afreen and I'm biology faculty in Resonance. Today in this video we will discuss about cell biology. Cell biology के बारे में हम डिस्कस करेंगे। बेसिकली हम cell के बारे में डिस्कस करेंगे कि cell क्या होता है, किसने डिस्कवर्ड किया, क्या क्या उसके अंदर कंपोनेंट्स होते हैं। ये सारी जो हैं पॉइंट हम इसी चैप्टर के अंदर कवर करने वाले हैं। ये हमारा फर्स्ट चैप्टर है इस सीरीज़ का। ये जो सीरीज़ है हमने स्टार्ट की है for I G S O stage one N S C G S के लिए, और उसी के अकॉर्डिंग हम इस जितने भी चैप्टर्स हैं उसको हम उसी लेवल पर कवर करते हुए चलेंगे। तो चलिए हम समझते हैं अबाउट cell कि cell क्या होता है। Cell को हम इस तरह से समझते हैं कि हमने हमारे आसपास बहुत सारी बिल्डिंग्स को ऑब्जर्व किया होगा। हमारा घर, हमारे घर के आसपास और भी घर होंगे, या हमारी स्कूल की बिल्डिंग्स होगी, या हम कहीं घूमने गए होंगे तो वहाँ कोई बिल्डिंग्स होंगी, या हमारी कॉलोनीज़ के अंदर बहुत सारी घर होंगे, बिल्डिंग्स होंगी, हमने ऑब्जर्व की हैं। ये सारी एक दूसरे से डिफरेंट है। इनके अगर हम बात करें साइज़ में, इन बात करें अगर हम इनके शेप में, तो ये सब एक दूसरे से डिफरेंट है। लेकिन अगर हम इनका बेसिक स्ट्रक्चर देखें तो सबका बेसिक स्ट्रक्चर सेम है। चाहे हम हमारे घर की बात करें, किसी स्कूल की बात करें, किसी इंस्टीट्यूट की बिल्डिंग की बात करें, तो ये सब जो हैं बनी होती हैं ब्रिक्स से, सीमेंट से और सैंड से। यही तीन का कॉम्बिनेशन होता है जिनसे मिलकर ये बनी होती हैं। तो इसका मतलब ये है कि जितनी भी बिल्डिंग्स हैं, चाहे वो दो रूम की हों, चाहे मल्टीपल फ्लोर्स हों, लेकिन उनका बेसिक स्ट्रक्चर क्या होगा उसके अंदर सेम होगा। सेम वे जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म हैं पूरी अर्थ पर, सबका बेसिक स्ट्रक्चर सेम है। चाहे हम एक सिंपल बैक्टीरिया की बात करें, या हम एक एलिफेंट की बात करें, या हम किसी प्लांट के बारे में बात करें, या ह्यूमंस के बारे में बात करें, तो सबका बेसिक स्ट्रक्चर सेम है। Every living organism is made up of cell. Her living organism एक सिंगल एक cell का बना हुआ है, cell से मिलकर ही बना हुआ है। हम ये कह सकते हैं कि हर लिविंग ऑर्गेनिज्म किसका बना हुआ है? Cell का, लेकिन वो डिफरेंट है। एक प्लांट एक एनिमल से डिफरेंट है, एक बैक्टीरिया किसी और एनिमल से डिफरेंट है, सब डिफरेंट है, लेकिन सबका बेसिक स्ट्रक्चर क्या है? Cell ही है। सब किसके बने हुए? Cell के बने हुए। और जितने फंक्शंस कोई लिविंग ऑर्गेनिज्म परफॉर्म करता है एक्चुअली में, वो किसकी एक्टिविटीज है? वो cell की एक्टिविटीज है। इसीलिए cell को कहा गया है कि cell क्या है? Cell है structural and functional unit of living organism, और we can say structural and functional unit of life. Her living organism एक cell का बना हुआ है, इसीलिए हमने उसको क्या बोला है? स्ट्रक्चरल। और जितने भी फंक्शन एक लिविंग ऑर्गेनिज्म परफॉर्म कर रहा है वो किसकी एक्टिविटीज हैं? वो एक्टिविटीज हैं cell की, इसीलिए हम उसको क्या बोल रहे हैं? फंक्शनल यूनिट बोल रहे हैं।
अगर हम बात कर लें किसी एक सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म की, जैसे अमीबा है, अमीबा का नाम तो हम सबने ही सुना है, एक सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म है, तो एक सेल का ही बना हुआ है। सिंगल सेल ऑर्गेनिज्म का मतलब क्या है? एक सिंगल सेल से बना हुआ है। इसका मतलब वो क्या कर रहा है, वो सर्वाइव कर पा रहा है। वो सर्वाइव क्यों कर पा रहा है? क्योंकि जितने फंक्शन जरूरी है उसके सर्वाइवल के लिए, असेंशियल है, वो कौन पर, परफॉर्म कर रहा है? वो एक सिंगल सेल परफॉर्म कर रहा है। तो इस बेसिस पे हम ये बोल सकते हैं कि एक जो सिंगल सेल है, it is capable of capable of independent existence. एक सिंगल सेल रह सकता है, इंडिपेंडेंटली सर्वाइव कर सकता है। उसके अलावा जितने वाइटल फंक्शन है वो भी परफॉर्म कर रहा है। तो क्या कर रहा है एक single cell? Performing all the vital function. Vital function से मतलब क्या हुआ हमारा? वो सारे फंक्शन जो असेंशियल है किसी भी लिविंग ऑर्गेनिज्म के सर्वाइवल के लिए। तो इससे हमारी पूरी डेफिनेशन क्लियर हो गई सेल की कि जितने लिविंग ऑर्गेनिज्म है वो सब सेल के बने हुए हैं, और जो परफॉर्म फंक्शन परफॉर्म कर रहा है कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म, वो किसका, वो किसकी एक्टिविटीज है? वो सेल की एक्टिविटीज है। अब हम चलते हैं सेल के बारे में, हमने जान लिया कि सेल क्या है, स्ट्रक्चरल यूनिट है, फंक्शनल यूनिट है। अब बात आती है कि इस सेल को डिस्कवर्ड किया किसने होगा। तो अगर हम बात करें इसकी discovery की, तो जो फर्स्ट सेल था वो डिस्कवर्ड किया था रॉबर्ट हुक ने, लेकिन वो सेल जो थे वो डेड सेल थे। उन्होंने फर्स्ट जब सेल को ऑब्जर्व किया तो वो ऑब्जर्व किए थे प्लांट सेल्स, लेकिन वो प्लांट सेल जो थे वो डेड सेल थे। डेड सेल, उन डेड सेल्स का नाम था कॉर्क सेल। अब क्या था, उन्होंने कुछ लेंसेज के कॉम्बिनेशन से एक माइक्रोस्कोप प्रिपेयर किया। अब उन्होंने सोचा कि मैं इसमें क्या ऑब्जर्व करूं, तो उन्होंने क्या किया, ग्लास की बॉटल्स आती हैं, उस पर कैप लगा रहता है, वुडन कैप। हमने अक्सर ऑब्जर्व किया होगा ग्लास की बॉटल्स पर कैप लगा रहता है, वुडन कैप। उन्होंने क्या किया, उसी कैप को लिया, स्लाइड्स कट की, स्लाइड प्रिपेयर की और ऑब्जर्व किया। जब उन्होंने ऑब्जर्व किया तो उनको उसमें क्या नजर आए, छोटे-छोटे से कंपार्टमेंट नजर आए। इस तरह से टाइनी कंपार्टमेंट्स उनको नजर आए और उन्होंने इन टाइनी कंपार्टमेंट को क्या नाम दे दिया, सेल। छोटे-छोटे रूम्स उनको इस तरह से नजर आए और उनको नाम दे दिया सेल। लेकिन उनको इस सेल के अंदर सिर्फ ये बाउंड्रीज ही नजर आई, इसके अलावा कुछ नजर नहीं आया, क्योंकि ये सेल कैसे थे, डेड सेल, अंदर कुछ भी प्रेजेंट नहीं था, सिर्फ बाउंड्रीज ही इनको नजर आई। अब ये जो सेल्स थे, कौन से सेल थे ये, कॉर्क सेल। और जो कॉर्क सेल थे वो कैसे थे, डेड सेल थे। ये डेड क्यों थे, क्योंकि इनके अंदर एक केमिकल का डिपोजिशन था और उस केमिकल का नाम है सुबेरिन।
जब भी किसी सेल के अराउंड ये केमिकल डिपॉजिट होने लगता है तो उसका अंदर का जो प्रोटोप्लाज्म है वो धीरे-धीरे, या अंदर का जो लिविंग कंटेंट है वो धीरे-धीरे डेड होने लगता है, क्योंकि ये एक ऐसा बैरियर है। मान लो फॉर एग्जाम्पल ये सेल है, ठीक है, अब इस सेल के अराउंड क्या हुआ, इस तरह से सुबेरिन का डिपोजिशन होना स्टार्ट हो गया। अब ये जो सुबेरिन है ये क्या है, ये इम्परमिएबल है, ना तो ये वाटर को अंदर आने देगा और ना ही गैसेस को अंदर आने देगा, ना न्यूट्रिएंट को ये अंदर आने देगा। तो जब ये सारे एक्सचेंज नहीं होंगे किसी सेल के अंदर तो वो सेल का जो लिविंग कंटेंट है वो धीरे-धीरे मरने लगेगा और इसी वजह से वो सेल क्या हो जाते हैं, डेड। तो रॉबर्ट हुक ने जो सेल को ऑब्जर्व किया था ना फर्स्ट टाइम, वो थे डेड सेल, प्लांट के सेल थे, डेड सेल थे। कौन से सेल थे प्लांट के, कॉर्क सेल। और कॉर्क सेल के अराउंड जो होता है केमिकल का डिपोजिशन होता है सुबेरिन, और उसी वजह से क्या हो जाते हैं वो डेड। तो इसका मतलब हमें यहाँ से ये मिला कि रॉबर्ट हुक ने फर्स्ट सेल तो डिस्कवर्ड कर लिया, लेकिन वो सेल कैसा था, वो सेल था डेड सेल। और उनकी एक बुक थी माइक्रोग्राफिया, माइक्रोग्राफिया एक बुक थी जो उन्होंने ही लिखी थी और उसके बारे में उन्होंने इसमें डिस्क्राइब भी किया था। ये बात थी 1665 की। तो इस तरह से क्या हुआ, सेल डिस्कवर्ड हुआ, फर्स्ट सेल। बट हमें ये याद रखना है कि जो फर्स्ट सेल था वो डेड सेल था। उसके बाद आए एंटोन वैन लीवेनह्यूक। ये फर्स्ट ऐसे थे कि जिन्होंने, अ, living cell, first living cell को ऑब्जर्व किया। अब ये कोई साइंटिस्ट नहीं थे, एक शॉपकीपर थे और हॉबी थी इनकी माइक्रोस्कोपी। जैसे सबकी अपनी अपनी एक हॉबी होती है, वैसे ही एंटोन वैन लीवेनह्यूक की भी हॉबी थी। इन्होंने अलग-अलग लेंसेज की कॉम्बिनेशन से एक माइक्रोस्कोप प्रिपेयर किया और इन्होंने कुछ, अ, इन्होंने क्या किया, जब इन्होंने, अ, सोचा कि अब मैं इसके क्या ऑब्जर्व करूं, तो बहुत ज़्यादा बारिश हो रही थी और बारिश की वजह से इनकी शॉप के बाहर क्या हो गया, पानी इकट्ठा हो गया। इन्होंने उसी पानी को लिया, स्लाइड प्रिपेयर की और उसको ऑब्जर्व किया। तो उनमें, उस स्लाइड में उनको कुछ मूविंग क्रिएचर्स नजर आए और उन्होंने उन मूविंग क्रिएचर्स का नाम क्या रखा, एनिमल क्यूल्स। तो ये फर्स्ट थे जिन्होंने क्या किया था, फर्स्ट लिविंग सेल को ऑब्जर्व किया था। इन्होंने बैक्टीरिया ऑब्जर्व किए, अ, कुछ प्रोटोजोअन थे, आरबीसी थी, स्पर्म सेल थे, ये सब इन्होंने ऑब्जर्व किए। तो हमें ये ध्यान रखना है कि फर्स्ट सेल तो डिस्कवर्ड किया था रॉबर्ट हुक ने, लेकिन जो फर्स्ट लिविंग सेल था it was discovered by Anton van Leeuwenhoek. उसके बाद जैसे जैसे सेल डिस्कवर्ड हुए और भी कंपोनेंट डिस्कवर्ड हुए, जैसे रॉबर्ट ब्राउन थे, इन्होंने डिस्कवर्ड किया न्यूक्लियस। न्यूक्लियस के बारे में भी हम आने वाली वीडियोस के अंदर डिटेल में स्टडी करेंगे। उसके बाद थे डुजार्डिन। ये हमें बहुत अच्छे से याद रखना है क्योंकि इन्होंने डिस्कवर्ड किया था प्रोटोप्लाज्म। प्रोटोप्लाज्म क्या होता है, अभी हम इसको इस तरह से समझे कि किसी भी सेल का जो अंदर का लिविंग कंटेंट होता है, बाउंड्री के अंदर एक सेल है, या अगर मान लें ये एक cell है, ये इसकी बाउंड्री हमें नजर आ रही है और इसके अंदर जितना भी कंटेंट है, लिविंग कंटेंट, उसको हम कंसीडर कर सकते हैं वो प्रोटोप्लाज्म है। तो इन्होंने डिस्कवर्ड किया प्रोटोप्लाज्म, लेकिन उसको नाम क्या दिया था इन्होंने? उसको नाम दिया था इन्होंने सार्कोड। ये हमें बहुत अच्छे से समझना है कि प्रोटोप्लाज्म जो था वो डिस्कवर तो डुजार्डिन ने ही किया था, लेकिन उसको नाम क्या दिया था? सार्कोड नाम दिया था। और इन्होंने कुछ पर्टिकुलर cell के अंदर ही ये स्टडी किया, लेकिन बाद में पुरकिंजे ने इसी को, इसी सार्कोड को एक नया नाम दिया जिसका नाम था प्रोटोप्लाज्म। इन्होंने देखा कि ये हर cell के अंदर प्रेजेंट है, हर लिविंग cell के अंदर ये प्रोटोप्लाज्म, ये लिविंग कंटेंट है ही, तो इसीलिए उन्होंने सार्कोड को क्या नाम दे दिया? प्रोटोप्लाज्म। तो यहाँ हमें कंफ्यूज नहीं होना है, अच्छे से समझना है कि डुजार्डिन ने प्रोटोप्लाज्म डिस्कवर्ड किया था लेकिन नाम उसको सार्कोड दिया था। पुरकिंजे ने टर्म दी थी प्रोटोप्लाज्म, सार्कोड का ही नाम चेंज करके क्या कहा उन्होंने? प्रोटोप्लाज्म। उसके बाद है न्यूक्लियोलस, ये भी एक स्फेरिकल सा स्ट्रक्चर होता है न्यूक्लियस के अंदर और ये डिस्कवर्ड किया था फोंटोना ने। तो ये कुछ डिस्कवरीज हैं अबाउट cell और cell के जो कंपोनेंट्स थे उसके बारे में। अब नेक्स्ट, अब हम स्टडी करेंगे या हम डिस्कस करने वाले हैं अबाउट cell theory. ये माइक्रोस्कोप है जो रॉबर्ट हुक ने, अ, प्रिपेयर किया था और ये बॉटल है, ये बॉटल के ऊपर का कैप है जिसके, अ, बारे में हमने अभी थोड़ी देर पहले डिस-, अ, डिस्कस किया था कि वुडन कैप होता है, इसी का उन्होंने स्लाइड को कट करके, अ, स्लाइस को कट करके स्लाइड प्रिपेयर की थी और ऑब्जर्व किया था, तो उनको छोटे-छोटे कंपार्टमेंट्स नजर आए थे। सेला टर्म दिया था उन्होंने उसको। चलो नेक्स्ट है अब cell theory. अब cell theory है, आपको दो, अ, महान साइंटिस्ट के यहाँ पे, अ, फोटोग्राफ्स नजर आ रहे होंगे, जिसमें है श्वान और श्लीडन। अब पहले इनके बारे में जान लेते हैं, उसके बारे में चलते हैं कि cell theory है क्या। श्लीडन जो थे ये क्या थे? श्लीडन जो थे ये थे बॉटनिस्ट। और जब भी हम किसी को बॉटनिस्ट बोलते हैं, जब भी हम किसी को बॉटनिस्ट बोलते हैं, इसका मतलब वो किस पर स्टडी करते हैं? प्लांट्स पर। तो ये जो श्लीडन थे ना, ये एक बॉटनिस्ट थे, प्लांट्स पे स्टडी किया करते थे। इन्होंने ये कहा कि जितने भी प्लांट्स हैं ना और उनकी जो बॉडीज हैं, प्लांट की जो बॉडीज हैं वो किसकी बनी हुई है? Cell की बनी हुई है। ये इन्होंने बोला था श्लीडन ने। प्लांट्स पे स्टडी किया और ये बोला कि जितने भी प्लांट्स हैं वो किसके बने हुए हैं? Cell के। Bodies of plants are made up of cells, ये इन्होंने कहा। इसके बाद हम बात करते हैं श्वान की। जो श्वान थे ये थे जुआलॉजिस्ट। और जब भी हम बात करते हैं जुआलॉजिस्ट की तो ये जुआलॉजिस्ट वो होते हैं जो किस पर स्टडी करते हैं? एनिमल्स पर। तो जो श्वान थे इन्होंने एनिमल्स पे स्टडी करते थे। तो इन्होंने बोला कि जितने भी एनिमल्स हैं, जितने भी एनिमल्स हैं उन सबकी बॉडी किसकी बनी हुई है? सेल की बनी हुई है, ये इन्होंने बोला। और इन्होंने ये भी बोला कि सेल, जो एनिमल सेल्स होते हैं, एनिमल सेल के बाहर, इन्होंने ये कहा कि एनिमल सेल के बाहर एक थिन लेयर होती है जिसको आज हम सेल मेम्ब्रेन बोलते हैं। इन्होंने ये बोला कि एनिमल सेल के बाहर एक थिन लेयर होती है और वो थिन लेयर को आज हम क्या बोलते हैं? सेल मेम्ब्रेन। तो वो किसने बोला था? इन्होंने ही बोला था कि आउटर एक थिन लेयर है, आउटर थिन लेयर जिसको आज हम क्या बोलते हैं? आज हम उसको बोलते हैं सेल मेम्ब्रेन। ये इन्होंने कहा कि बाहर एक प्रेजेंट होती है। अब ये था, थे तो ज़ूलॉजिस्ट, लेकिन इन्होंने कुछ प्लांट्स पे भी स्टडी किया और अपनी प्लांट की स्टडी के बेसिस पे इन्होंने ये बोला कि जो सेल वॉल होती है वो यूनिक फीचर होती है प्लांट्स की, प्लांट सेल की, मतलब जितने भी प्लांट सेल हैं उनके बाहर जो है एक कवरिंग प्रेजेंट होगी, सेल मेम्ब्रेन के बाहर भी एक कवरिंग प्रेजेंट होगी जिसको हम बोलते हैं सेल वॉल। ये इन्होंने ही बोला था। तो उन्होंने ये बोला था कि cell wall is a unique feature, unique feature किसका था? प्लांट्स का। ये इन्होंने बोला। तो ये जो ये स्टडी किया ना, इस ऑब्जर्वेशन, इस स्टडी के बेसिस पर उन्होंने एक हाइपोथेसिस दिया कि किसने दिया वो हाइपोथेसिस, ये हमें ध्यान से पढ़ना है। वो हाइपोथेसिस दिया श्वान ने अपने ये स्टडीज के बेसिस पर कि जितने भी प्लांट्स और एनिमल्स हैं उनकी बॉडीज किसकी बनी हुई है, सेल की बनी हुई है और सेल प्रोडक्ट्स की बनी हुई है, ये इन्होंने कहा। अब क्या हुआ, बात तो दोनों एक ही कर रहे थे, ये प्लांट के बारे में बोल रहा थे, ये एनिमल्स के बारे में बोल रहे थे, बोल तो यही रहे थे। तो they together formulated a cell theory. इन्होंने टुगेदर एक क्या किया, cell theory आई इन दोनों की, क्योंकि बात ये दोनों एक ही कर रहे थे, एक प्लांट्स में बोल रहा था और एक एनिमल्स में बोल रहा था, उसी को हम क्या बोलते हैं, cell theory. अब इस cell theory के अकॉर्डिंग, इनकी cell theory के अकॉर्डिंग क्या था कि जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है वो सब किसके बने हुए हैं, सेल के और सेल प्रोडक्ट्स के। अभी हमने यही तो डिस्कस किया। श्लीडन बोल रहे थे कि जितने भी प्लांट्स हैं उन सबकी बॉडी किसकी बनी हुई है, सेल की बनी हुई है। श्वान बोल रहे थे कि जितने भी एनिमल्स हैं उन सबकी बॉडी किसकी बनी हुई है, सेल की बनी हुई है। यही था बात, तो लिविंग ऑर्गेनिज्म की ही हो रही थी। तो ये क्या हुआ, फर्स्ट पॉइंट हुआ इनकी थ्योरी का कि जो सेल्स हैं, सॉरी जो ऑर्गेनिज्म है वो किसके बने हुए हैं, सेल के और सेल प्रोडक्ट्स के। और जितने भी फंक्शन है वो कौन परफॉर्म करता है, सेल परफॉर्म करता है। सेल की total activities, sum of total activities of a cell, एक फंक्शन जो भी किसी लिविंग ऑर्गेनिज्म में हो रहा है एक्चुअल में वो कौन परफॉर्म कर रहा है, सेल्स ही परफॉर्म कर रहे हैं। अब इन्होंने ये cell theory तो दे दी, लेकिन इस cell theory को भी मॉडिफाइड किया गया। आगे हम पढ़ेंगे कि किस तरह से cell theory को मॉडिफाइड किया और किसने किया, लेकिन बात ये आती है कि इस थ्योरी को मॉडिफाइड करने की जरूरत ही क्या हुई।
जब ये कंप्लीट थी, सब स्टडी हो ही चुकी थी, तो इस cell theory के मॉडिफाइड क्यों किया गया? क्योंकि this theory, the theory of Schleiden and Schwann was not clear about the origin of new cell. ये जो थ्योरी थी, ये थ्योरी नहीं बता पाई कि जो नए सेल्स आते हैं वो एक्चुअल में आते, आते कैसे हैं, बनते कैसे हैं। ये थ्योरी, ये जो श्लीडन श्वान की थ्योरी थी, ये इसको एक्सप्लेन नहीं कर पाई और इसीलिए इसको मॉडिफाइड किया। जो, अ, cell theory थी श्लीडन एंड श्वान की, इसको मॉडिफाइड किया रुडोल्फ विर्चो ने। तो रुडोल्फ विर्चो ने ये कहा कि जो नए सेल्स हैं वो आते हैं पुराने सेल्स से। रुडोल्फ विर्चो ने यही कहा कि जो नए सेल्स हैं वो आ रहे हैं पुराने सेल्स से। तो मतलब रुडोल्फ विर्चो फर्स्ट थे जिन्होंने इस थ्योरी को एक्सपेंड किया, इस थ्योरी को मॉडिफाइड किया और बताया कि जो नए सेल्स हैं वो पुराने सेल्स से ही आ रहे हैं बाय सेल डिवीजन। एक सेल डिवाइड करेगा, नए सेल्स बनाएंगे, फिर वो सेल डिवाइड करेंगे, नए सेल्स बनाएंगे। और इस तरह से इन्होंने जो ओरिजिन था न्यू सेल्स का वो एक्सप्लेन किया। और उन्होंने एक फ्रेज भी दिया था, उस फ्रेज को हमें बहुत अच्छे से, आ, याद रखना है, वो है ओमनिस सेल्यूला ई सेल्यूला। इसका मतलब ये है new cells arises from pre-existing cells. और कैसे, कैसे अराइज होंगे? ओनली बाय सेल डिवीजन। एक सेल डिवाइड करेगा और नए सेल्स का फॉर्मेशन करेगा। ये बोला रुडोल्फ विर्चो ने, और वो इसलिए कहा इन्होंने क्योंकि श्लीडन श्वान की cell theory एक्सप्लेन नहीं कर पाई थी। तो जो रुडोल्फ विर्चो थे उन्होंने जो cell theory थी श्लीडन एंड श्वान की, इसको मॉडिफाइड किया और मॉडिफाइड होकर जो हमारे पास आई वो थी modern cell theory. Modern cell theory के जो मेन पॉस्टुलेट थे वो ये थे, new cell arises from pre existing cell only by cell division. नए सेल्स पुराने सेल से ही आते हैं, लेकिन सेल डिवीजन से, सेल डिवाइड करेगा और नए सेल्स बनाएगा। ओमनी सेल्यूला ई सेल्यूला। ऑर्गेनिज्म जो है वो किसके बने हुए हैं? सेल और सेल प्रोडक्ट्स के। सेल क्या है? फंक्शनल यूनिट है लाइफ की। ये तो तीन मेन पॉस्टुलेट्स थे। इसके अलावा और भी, अ, पॉइंट्स थे मॉडर्न cell theory में कि जो लाइफ है वो एग्जिस्ट करती है एक सेल के अंदर ही। लाइफ जो है वो कहाँ, किस में एग्जिस्ट कर रही है? एक सेल के अंदर। एक सेल जो है वो इंडिपेंडेंटली सर्वाइव कर सकता है, लेकिन सेल के अंदर जो सेल ऑर्गेनेल्स हैं वो इंडिपेंडेंटली सर्वाइव नहीं कर सकते। उसके अलावा और भी ये पॉइंट थे कि जो सेल है वो अपने फंक्शन के अकॉर्डिंग अपने आप को क्या कर लेता है, मॉडिफाइड कर लेता है। तो ये कुछ पॉइंट थे cell theory के, लेकिन जो मेन पॉइंट्स हैं ये हमें अच्छे से याद रखना है। हमें ये याद रखना है फर्स्ट कि cell theory जो थी वो दी थी श्लीडन एंड श्वान ने, जिसके दो मेन पॉइंट्स अभी हमने पढ़े। लेकिन इस थ्योरी को जो मॉडिफाइड किया था वो मॉडिफाइड किया था रुडोल्फ विर्चो ने। क्यों मॉडिफाइड किया था? क्योंकि जो श्लीडन एंड श्वान की cell theory थी वो एक्सप्लेन नहीं कर पाई थी about the origin of new cell, नहीं बता पाए थे कि जो नए सेल्स हैं वो कैसे आ रहे हैं, ठीक है। तो इसी को किसने एक्सप्लेन किया था? रुडोल्फ विर्चो ने। और कौन सी cell theory आई? मॉडर्न cell theory. और ये मॉडर्न cell theory के हैं जिसमें जो नया पॉइंट जो ऐड हुआ था वो ये था कि जो नए सेल्स हैं वो कहाँ से आ रहे हैं? प्री एग्जिस्टिंग सेल से ही आ रहे हैं। और ऑर्गेनिज्म जो है वो किसके बने हुए हैं? सेल के और सेल प्रोडक्ट के। और सेल क्या है? फंक्शनल यूनिट है, जितने फंक्शंस होते हैं वो कौन परफॉर्म करता है? सेल परफॉर्म करता है। तो आज की इस वीडियो में हमने क्या क्या सीखा, हमने ये लर्न किया कि सेल क्या होता है, सेल का जो डेफिनेशन है वो हमने देखा, सेल का किस तरह से सेल डिस्कवर्ड हुआ, उसके अलावा सारे बाकी के जो कंपोनेंट थे वो कैसे डिस्कवर्ड हुए, एंड अबाउट cell theory. अब जो नेक्स्ट वीडियो होगा हमारा उसमें हम डिस्कस करेंगे अबाउट सेल साइज, सेल की साइजेस जो हैं, कौन से फैक्टर्स हैं जो गवर्न करते हैं साइज को, शेप को, कितने टाइप्स के सेल्स होते हैं और सेल्स के बेसिस पे ऑर्गेनिज्म कितने टाइप के होते हैं, ये हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करेंगे। Thank you.